हेलो गाईश वेलकम टू माई टूप चैनल ऑनलाइन टेक इस वीडियो में बात करेंगे मोटर मेकेनिक वीकल कोर्स के बारे में जिसे हम एम एम वी के नाम से भी जानते हैं तो दोस्तों इसके बारे में जितनी भी हाइलाइट हैं या इसके बारे में जो भी जानकारी हैं सभ प्रोवाइड कराएंगे आपको तो चले दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे इस कोर्स की यह कोर्स है जो आपको दो साल का होता है यानि कि इसमें आपको टोटल टू येर का समय देना होगा जभी आप इसे कंप्लीट कर पाएंगी आपका एक साल का जो समेश्टर है वो आप इसे डिप्लोमा भी कह सकते हैं ये दोनों में काम करेगा ठीक है नेक्ट बात करेंगे दोस्तों इसकी इलिजबल्टी के बारे में तो इसकी इलिजबल्टी की बात की जाए तो दोस्तों इ commencement minutes कि पास साइंसोल मेंचlla सबजेक्ट होना चाहिए दस्मिक में ठीक है अक् पर पांच नमबर एक्टा मिलते हैं जिसे कि आप कोर्स करने में आसानी हो जाती है नेक्ट बात करेंगे दोस्तों इसमें एडमिसन प्रोसेस की जब भी हम एडमिसन लेते हैं तो इसमें जो एडमिसन होता है आपका वो आपके मेरिट बेस एडमिसन प्रोसेस होता है भीापका यानिकी एडिमेंशन हो सकता है यहाँ पर करेगा कि आप कि अका कि भीलोंग करते हैं और बहुंपर मेरिट्र या इंटेन्स भेस पर आपके एडिमेसन करा जा सकते हैं इसके्याइद दोस्तों आती है आपकी अक्तिक के भारे में तो अगर आप उसे गोड्मिंट से करते हैं तो जो आपकी एवरेज फीस होती है वो अराउंड पड़ेगी तीन हजार रुपे पर मन्त यानि की जो समेश्टर वाइज होती है हमारी ठीक है पर समेश्टर के हिसाब से 6 मन्त का समेश्टर होता है और अगर आप इसे किसी प्राइवेट से जाते हैं तो यह जो आपके तीन हजार फीस है वो बढ़कर हो जाती है कम से कम दस हजार से पंद्रह हजार रुपे पर मन्त यानि की पर समेश्टर के साब से ठीक है दोस्तों यहां पर आपको सोचने वाली बात है कि अगर आप गौर्णमेंट से करेंगे तो आपको बहुत कम फीस में आप यह कोर्स कर सकते हैं वहीं अगर आप इसे किसी प्राइवेट से करेंगे तो यह आपको पंद्रह से 20,000 रुपे तक का पर सकता है नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों एवरेज सेटार्टिंग सेलरी के बारे में तो इसमें जोब आप कोर्स को कर लेते हैं तो इसकी सेटार्टिंग सेलरी क्या होती है तो यहां पर आपको शुरुआती 15,000 से 20,000 रुपे पर मन्त के हिसाब दे मिलती है और जैसे जैसे आपका experience बढ़ता है उसके साथ ही आपकी salary भी increase होती रहती है यह भी depend करेगा कि आप कौर्स कोर्स करने के बाद आपने पढ़ाई केसी की है और आपको कितनी knowledge है और साथ में आपने कौन सी कमपनी में जोब कर रहे हैं ठीक है अब बात कर लेते हैं इसके कुछ अडिशनल यानि की डीटेल के बारे में जैसे कि ये कोर्स आपको दस्मी से करना होता है इसके बाद आपको यहां पर आपके सब्जेक्ट में कम से कम दस्मी में 40% एगरेट मार रखोने चाहिए पलस अलग पलस टू आपने कर रखे तो पांच नमबर एक्स्टा मिल जाएंगी दोस्तों सबसे मैं आपको बता लेता हूं बहुत सारे लोगों की कमेंट आती है कि उनके बारे में बताए जाए कि इसमें कितने समस्टर होता है तो यहां पर आपको टोटल गदे, तो कहां पर जॉब मिलेंगी और किस टाइब की जॉब मिल सकती है, तो दोस्तों जैसे इक नाम से पता सल सकता है म-मी मोटर मेर करने के विकल तो इस कॉर्स को करने के बाद भाड आप हीरो मोटर हैं इनमें आप जोब कर सकते हैं नेक्ट आता दोग्स तो जोब प्रोफाइल की बात तो यहां पर आपको जबाई टैक कर लेते हैं मोटर मेकेनिकल से तो आपको जोब प्रोफाइल की तरह की मिल सकती है got origins मतलब होता है कि आप क्या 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 काम कर सकते हैं किसी में जैसे क्यों बन सकते हैं इसके बाद आप electronic mechanics relativity मोटर में कर सकते हैं यृए अगर điều कि काम धा कर सकते हैं देखत और से किती को यानि की आपको यनिकी काम करने को मिलते हैं round is a peter अगर और जान का लेनी है तो आप हमें और भी जानकारी बता आपको मिल जाएगी तो आप हमें कमेंट वॉक्स में कमेंट कर दीजेगा उसके बारे में हम आपको जलूरर जान कर देंगे वीडियो कै neden लगा को मैंक करके जरूर बताएं thank you for watching this video